दिवाली के पावनफसर पर अगर आप इस विधी से करेंगे माता लक्षमी की पूजा तो आपके भी घर में होगी धन की वर्चा जी पंडे जी कौन सी विसेश पूजा से देवाली के पर परमाता लक्षमी घर पे आएंगे और बरकत होगी महालक्षमी जी का सबसे विसेश पूजा ने है कि दीपक तो महालक्षमी जी की पूजा दीपा वली में सभी लोग जलाते हैं लेकिन वो जो दीपक जलाते हैं उनको सही माइने में जानकारी ना होने के कारण अगर ये उपचार करें ये उपाय करें तो महालक्षमी जी आपके घर में इस्थिर रहेंगी उसमें दीपक जलाने के पहले जहां जमीन में रखा जाता है दीपक, जिस जगए में रखना हो, वहां रक्षा सूतर पहले रखें जमीन में, फिर थोड़ा चावल रखें, फिर थोड़ा रोली रखें, और इसके बाद वहां काली तिल रखें, इसके बाद उपर से दीपक र बज़े से लेके और 10 बच के 30 मिनट तक कल रात में पहले सुभमारूर्त है फिर अम्रीत है फिर चल इन चौगड़ियां अपने को मिल रहीं इसमें सुभमारूर्त है बज़े से लेके आप 10 बच के 30 मिनट तक महालक्षमी जी का पूज़ा दीपक का प्रजलन कर सकते हैं